Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। जी हाँ दोस्तों, आज अगेन आपके सामने एक बेहतरीन मैथमेटिक्स का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं और आज के दिन हम टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ सब्जेक्ट का पार्ट वन यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट का जो नया चैप्टर चैप्टर नंबर टू की शुरुआत ऑलरेडी हमने कर दी थी, जिसका नाम है Quadratic इक्वेशन। तो इस चैप्टर का हम आज करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर टू पॉइंट वन, पूरा का पूरा एंटायर प्रैक्टिस सेट करवाने वाले हैं और आज हमारा लेक्चर नंबर थ्री होने वाला है इस चैप्टर का। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि यार हमने आप लोगों के लिए पूरा का पूरा कंटेंट तो वैसे भी पहले ही अपलोड करके रखा हुआ है। जो हमारे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको पता है कि हमने व्हाइट बोर्ड पे भी पूरा का पूरा आपका एंटायर सिलेबस हर सब्जेक्ट का, चाहे वो साइंस वन हो, साइंस टू हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, ज्योग्राफी हो, मैथ्स वन हो, मैथ्स टू हो, इंग्लिश ग्रामर हो, हिंदी ग्रामर हो, हर एक चीज हमारे चैनल पे है। आपको जो भी पढ़ना है आप सर्च करो, जो भी चैप्टर पढ़ना है आप सर्च करो, आपको मिल जाएगा। हमारे चैनल के बनाए हुए वीडियोस, मेरे ही बनाए हुए वीडियोस आपको मिल जाएंगे। और ये तो हमारा नया बैच है जिसकी शुरुआत ऑलरेडी हमने लगभग पंद्रह बीस दिन पहले की थी जब हमारा डिजिटल बोर्ड आया था। और आज हम आप चैप्टर नंबर टू पे पहुंच चुके हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारे चैनल के ऊपर सिक्स से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक हर एक वीडियोस प्रेजेंट है। ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे नए स्टूडेंट्स हैं जिनको पता नहीं होता हमारे चैनल के बारे में, उनको पता चल जाए, ठीक है। और जिनको पता है तो बहुत अच्छी बात है यार, आप लोग ऐसे ही प्यार दिखाते रहो, सपोर्ट करते रहो। और एक छोटा सा नाराजगी है यार मुझे आप लोगों से, आप हमारे वीडियोस को थोड़ा लाइक कम कर रहे हो यार, लाइक करो, क्योंकि यार जब आप हमारे वीडियोस ओपन करते हो तो सबसे पहला काम आप करोगे हमारे जो लाइक बटन दिख रहा है उसको लाइक करने का, ठीक है। तो जितना आप लाइक करोगे उतना हमें मोटिवेशन मिलता है। हम जब देखते हैं, चेक करते हैं, तो हमें जब दिखता है कि लाइक्स का नंबर ज्यादा है तो हमें मोटिवेशन अंदर से आता है और, और भी ज्यादा एफिशिएंट तरीके से आपके सामने काम करने का मन करता है। तो लाइक जितना हो सके करो, अपने दोस्तों को शेयर करो, बताओ हमारे चैनल के बारे में, कंटेंट के बारे में। और दूसरा चीज, Instagram पे अभी तक आपने फॉलो नहीं किया तो फटाफट से Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। Link is also given in the description box. और Free Notes के लिए टेलीग्राम है, उसका लिंक भी दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो टॉपिक पे आते हैं। तो प्रैक्टिस सेट नंबर टू पॉइंट वन जो कि आप देख पा रहे हो, तो इसको आज हमें फटाफट से सॉल्व करना है। क्या है पहला question, write any two quadratic equation. अपने मन से कोई भी दो Quadratic इक्वेशन लिखना है, आपकी मर्जी, जो लिखना है आप लिख सकते हो। जैसे कि मैं एक लिख सकता हूं यहाँ पे x square plus five x plus six is equal to zero, क्योंकि आपको अगर याद होगा कि Quadratic इक्वेशन अगर हमें लिखना है तो वो कैसे फॉर्म में होना चाहिए, इसका जनरल फॉर्म अगर आपको याद होगा तो वो था a x square plus b x plus six sorry plus c is equal to zero. ये हमारा क्या है, जनरल फॉर्म है। और Quadratic इक्वेशन, Quadratic इक्वेशन कब बनता है, एक Quadratic इक्वेशन को आप कब बोल सकते हो कि, कि वो एक वाकई में एक Quadratic इक्वेशन है, कब बोल सकते हो, जब ये जनरल कंडीशन को वो सेटिस्फाई करेगा। प्लस ये जनरल कंडीशन सेटिस्फाई करने के अलावा इसका जो सबसे हाईएस्ट डिग्री रहेगा वो रहेगा टू, मैक्सिमम डिग्री टू होना चाहिए, और इसके पास जो वेरिएबल रहेंगे वो एक ही होना चाहिए, या तो x है पूरा पूरा x रहे, या तो y रहे, z रहे, जो भी रहेगा, लेकिन एक ही होना चाहिए, मिक्स नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो Quadratic इक्वेशन नहीं रहेगा हमारा। तो यानी कि यहां पे आप जो भी अपने मन से लिखना चाहते हो लिख सकते हो, x square plus five x plus six equal zero, एक माइनस वाला लिख दो, y में ले लेता हूं तो y square minus Four x minus three is equal to zero. ये क्या है? हमारे Quadratic इक्वेशन है जो कि जनरल कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। इसका मतलब ये मेरा Quadratic इक्वेशन है। तो दो लिख दिया, वैसे आप जितना भी चाहे लिख सकते हो, लेकिन सिर्फ दो पूछा है और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में जनरली पूछता नहीं है, लेकिन ये जस्ट आपके अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से है। तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन। उम्मीद कर रहा हूं कि आप आराम से अपने मन से कोई भी आपकी मर्जी से आप Quadratic इक्वेशन लिख सकते हो। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, देखते हैं क्या पूछा है हम लोगों को क्वेश्चन नंबर टू में, जो कि दिख रहा है आपको डिसाइड Quadratic इक्वेशन और नॉट। मतलब हमें ये पूछा है कि आपको एक Quadratic इक्वेशन दिए हुए हैं, क्वेश्चंस दिए हुए, वो क्वेश्चंस को हमें रीड करना है, समझना है और उसको ये चेक करना है कि क्या वाकई में ये जो क्वेश्चंस दिए हुए ये Quadratic इक्वेशन है या नहीं है। ये ऑलरेडी हमने इसके पहले के लेक्चर में आपको एग्जांपल्स के साथ सॉल्व करके बताया था कि कैसे चेक कर सकते हो। तो कैसे चेक करना होता है, सबसे पहले हमें कंडीशन चेक करना होता है। सबसे पहले हमारा जनरल इक्वेशन क्या बोलता है, general equation a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म में है कि नहीं, तो है। आप देखोगे तो ये a x square plus b x plus c के फॉर्म में है, इज इक्वल टू जीरो के फॉर्म में है, मतलब पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। दूसरा कंडीशन ये है कि मैक्सिमम डिग्री कितना होना चाहिए, मैक्सिमम डिग्री होना चाहिए टू। तो यहाँ पे आप देखो हाईएस्ट डिग्री टू है, यहाँ पे इसके अलावा दिख रहा नहीं है ना, कोई क्यूब नहीं दिख रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो ये हाईएस्ट डिग्री भी मैक्सिमम डिग्री भी टू है, तो हमारा दूसरा कंडीशन भी सेटिस्फाई हुआ। और तीसरा कंडीशन ये है कि वेरिएबल सिर्फ वन होना चाहिए। तो वेरिएबल यहाँ पे चेक करो, सिर्फ और सिर्फ वन वेरिएबल है, यानी एक्स है ना, सिर्फ एक्स दिख रहा है यहाँ पे और कुछ वाई जेड कुछ नहीं दिख रहा है, तो सिर्फ वेरिएबल वन दिख रहा है। तो हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि ये जो मेरा इक्वेशन है x square plus five x minus two is equal to zero, ये क्या है, is a Quadratic equation. Shortcut में लिख रहा हूं, आप लोग पूरा पूरा लिखना, क्यू ई, क्यू ई का मतलब है Quadratic इक्वेशन, मतलब ये जो गिवन इक्वेशन नंबर वन जो हमें दिया हुआ है ये एक Quadratic इक्वेशन है। ये हो गया हमारा पहला आंसर। कितना सिंपल है, है कि नहीं? बस कंडीशन चेक करना है कि वाकई में वो जो कंडीशन है, जो क्राइटेरिया है उसको जस्टिफाई कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। वो अगर हो रहा है तो वो Quadratic इक्वेशन है, अगर किसी में ये तीनों में से किसी एक में भी नहीं करेगा तो Quadratic इक्वेशन नहीं है। ठीक है, अब आ जाओ दूसरे टॉपिक, दूसरा question, y square is equal to five y minus ten. तो अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है क्वेश्चन में, तो पहले उसको सीधा कर लो। कैसे सीधा करोगे, इसको एक साथ लेके आओ। सबसे पहले ये वाई स्क्वायर वैसे का वैसे ही लिखोगे, ये फाइव वाई को वाई स्क्वायर के पास लाओगे तो ये माइनस फाइव वाई बन जाएगा, ये माइनस टेन को इक्वल के ये साइड लाओगे तो ये बन जाएगा प्लस टेन और उधर बचेगा इक्वल टू जीरो। और अब आप कंपेयर करो हमारे जनरल इक्वेशन से जो कि है a x square plus b x plus c is equal to zero. तो इससे आप जब कंपेयर करोगे तो आपको दिखेगा कि ये समथिंग वाई स्क्वायर है, माइनस फाइव वाई है, प्लस टेन, यानी a x square plus b y, sorry b x plus c is equal to zero के फॉर्म में है। मतलब मेरा पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, हो रहा है ना। भले क्वेश्चन थोड़ा सा उल्टा सीधा दिया था लेकिन हम लोग उसको सीधा कर सकते हैं ना, ये हमारे हाथ में है तो हम सीधा कर सकते हैं। हमने सीधा किया, सीधा करने के बाद हम लोग को पता चल रहा है कि वो कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, हमारा जनरल इक्वेशन जैसा ही दिख रहा है। तो ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरा है मैक्सिमम डिग्री, चेक करो मैक्सिमम डिग्री आ रहा है कि नहीं, टू। मैक्सिमम डिग्री कितना है यहाँ पे चेक करो, यहाँ पे हाईएस्ट में टू ही दिख रहा है तो मैक्सिमम डिग्री टू है, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। अब तीसरा है कि जो हमारा वेरिएबल होगा, यानी जो एक्स और वाई का जो वैल्यू होते हैं वो सिर्फ एक ही दिए ना, यहाँ पे वाई है, सब जगह वाई है, एक्स नहीं है, तो ये एक ही है, इसका मतलब हमारा ये भी कंडीशन सेटिस्फाई होता है। इसका मतलब सीधा सीधा मैं बोल सकता हूं कि ये जो इक्वेशन है जिसका नाम है y square is equal to five y minus ten is a quadratic equation. ये क्या है मेरे लिए? Quadratic इक्वेशन है, करेक्ट है, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है third question, y square plus one by y. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी हम थोड़ा सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं। जब भी आपको थोड़ा सा उल्टा सीधा दिखे ना, उसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करो। सिंप्लीफाई करने के बाद चेक करो कि वो जनरल इक्वेशन जैसा दिख रहा है कि नहीं। अगर नहीं दिख रहा है तो सीधा सीधा बोल दो कि भाई नहीं है भाई Quadratic इक्वेशन। अगर दिख रहा है तो हम बाकी के कंडीशंस को चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखो ये मल्टीप्लाई थ्रू आउट होगा, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई वाई थ्रू आउट, वाई को हम लोग मल्टीप्लाई थ्रू आउट कर रहे हैं, ये हमने बचपन में सीखा हुआ है, करेक्ट है। थ्रू आउट करने से क्या होता है, ये y यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो y square multiply by y, y cube बन जाएगा, प्लस यहाँ पे वन इज इक्वल टू ये y multiply by two is two y. अब इसको सीधा कर दो तो y cube, ये टू वाई साथ में आ जाएगा तो y cube minus two y plus one is equal to zero. ये आ गया हमारा कंडीशन। अब चेक करो हमारा जनरल इक्वेशन क्या बोलता है, a x square plus b x plus c is equal to zero. तो अगर चेक करोगे तो आपको एक क्लियरली दिख रहा है कि ये ए एक्स स्क्वायर होना चाहिए, मतलब एक्स के ऊपर स्क्वायर होना चाहिए, तो यहाँ पे वाई के ऊपर क्यूब है तो ये नहीं चलेगा। मतलब यहाँ पे जो मैक्सिमम लिमिट जो है वो एक्चुअल में कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। एक्चुअल में कितना होना चाहिए, टू होना चाहिए, तभी कंडीशन सेटिस्फाई करेगा ना। तो हमारा मैक्सिमम लिमिट वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा, इसका मतलब जनरल इक्वेशन भी सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो सीधा सीधा हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो इक्वेशन है जिसका नाम है y square plus one by y is equal to two is not a quadratic equation. ये Quadratic इक्वेशन नहीं है। क्या है ये तीसरा वाला Quadratic इक्वेशन नहीं है। क्लियर है, समझ में आ गया कितना आसानी से आप लोग हमारा आंसर दे सकते हो, या फिर एग्जाम में कितने भी क्रिटिकल कंडीशंस में एग्जांपल पूछने दो आप उसका सवाल का जवाब दे सकते हो। बस कॉन्फिडेंस और कॉन्सेप्ट दिमाग में होना चाहिए, हर एक चीज सिंपल हो जाती है। करेक्ट है, क्लियर है? तो इसी बात पे ठोको लाइक। <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं हमारे किसके ऊपर, चौथे क्वेश्चन के ऊपर। फोर्थ क्वेश्चन देखो ऐसे ही है, इसी प्रकार है। अब यहां पे भी सेम होगा, क्या हो जाएगा, multiply, multiply x throughout. X को थ्रू आउट करेंगे मल्टीप्लाई, थ्रू आउट मतलब क्या होता है, नीचे जो x है उसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना, तो x मल्टीप्लाई बाय x मिलके x स्क्वायर बन जाएंगे, प्लस है ये x के ऊपर ही वन है तो ये कुछ नहीं होगा, वन का वन ही रहेगा, इज इक्वल टू ये x multiply by minus two हो जाएगा, माइनस टू एक्स। अब यहाँ पे सीधा कर दो इसको तो x स्क्वायर ये माइनस टू एक्स इधर आएगा तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, ये प्लस वन इधर ही है, इज इक्वल टू जीरो। अब इसको कंपेयर करो हमारे जनरल इक्वेशन से, a x square plus b x plus c is equal to zero से, तो यहाँ पे देखो ये दिख रहा है same same, a x square x square b x two x c one is equal to zero, मतलब ये हमारा जनरल इक्वेशन सेटिस्फाई हो रहा है। Second condition maximum limit check करते हैं कि कहीं क्यूब वगैरह तो नहीं आ गया इसके अंदर। तो मैक्सिमम लिमिट आप देखोगे तो ये पूरे के अंदर सिर्फ टू एक मैक्सिमम लिमिट है, डिग्री कितना है, पावर कितना है, सिर्फ टू है, तो मैक्सिमम लिमिट कितना हो जाएगा, टू, करेक्ट है, मैक्सिमम लिमिट टू हो गया। अब तीसरा चीज, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। अब तीसरा चीज ये था कि वेरिएबल सिर्फ एक होना चाहिए, या तो एक्स होना चाहिए या तो वाई होना चाहिए या तो कोई भी एक चीज होना चाहिए। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे पूरे क्वेश्चन में सिर्फ x लिखा हुआ है, कहीं पे भी y नहीं है, z नहीं है, सिर्फ एक ही वेरिएबल है। तो हमारा तीसरा कंडीशन भी सेटिस्फाई होता है। मतलब ये जो क्वेश्चन है जिसका नाम है x plus one by x is equal to minus two, ये क्या है, इज अ Quadratic इक्वेशन। ये एक Quadratic इक्वेशन है, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है कंडीशन, तो ये Quadratic इक्वेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो यहाँ पे अब देखो ये मल्टीप्लिकेशन वाली चीज है, लोगों को लगती है कि यार देख के ही लिख दो कि it is not a quadratic equation, लेकिन पहले सॉल्व तो कर लो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि ओवर कॉन्फिडेंस में आते हैं और सोचते हैं कि यार दिखने में तो दिख ही नहीं रहा जनरल इक्वेशन जैसा, तो डायरेक्ट लिख देता हूं मैं, क्या लिख देता हूं, it is not a quadratic equation. लेकिन ऐसा गलती नहीं करना, आपको उसको सॉल्व करना है। जैसे ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, m multiply by m is m square, m multiply by minus five is minus five m, two multiply by m is plus two m, और ये two multiply by minus five is minus ten is equal to zero. अब देखो यहाँ पे minus five m plus two m कितना हो जाएगा, थ्री एम हो जाएगा, तो एम स्क्वायर है या minus five m two m कितना हो जाएगा, माइनस थ्री एम हो जाएगा, तो m square minus three m minus ten is equal to zero. और इसको हमारे जनरल इक्वेशन से चेक करोगे तो a x square plus b x plus c is equal to zero जैसा ये दिख रहा है ना, ये देखो समथिंग उसका स्क्वायर माइनस या फिर प्लस जो भी रहेगा चलता है, बी एक्स थ्री एम लिखा है, सी टेन लिखा है। देखो मतलब ये हमारा जनरल इक्वेशन जो है वो सेटिस्फाई हो रहा है, तो पहला कंडीशन सेटिस्फाई। दूसरा है मैक्सिमम लिमिट का, मैक्सिमम लिमिट चेक करो, मैक्सिमम डिग्री या फिर मैक्सिमम लिमिट जो भी बोलना है आपको, मैक्सिमम डिग्री बोल लो इसको, ठीक है ना, मैक्सिमम डिग्री। यहाँ पे आप मैक्सिमम डिग्री ये वर्ड ज्यादा अच्छा लगता है लिखने के लिए, तो मैक्सिमम डिग्री लिखो यहाँ पे। यहाँ पे भी मैक्सिमम डिग्री लिखवाता हूं आप लोग को, जहां पे मैंने लिखा है ना ये, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या लिखो, मैक्सिमम डिग्री लिखो, ये ज्यादा अच्छा लगता है लिखने में और सुनने में भी। तो मैक्सिमम डिग्री या फिर मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम लिमिट भी चलता है। तो मैक्सिमम डिग्री यहाँ पे आप देखो कितना है, मैक्सिमम डिग्री, मैक्सिमम डिग्री कितना है, ये जनरल इक्वेशन बनाने के बाद ये वाला इक्वेशन को चेक करना, बनाने के बाद चेक करना, नहीं तो आप पहले चेक करोगे मेन वाले में। तो बनाने के बाद देखो मैक्सिमम डिग्री टू आ रहा है, मतलब ये हमारा सेटिस्फाई हो रहा है। अब तीसरा कंडीशन ये है कि जो वेरिएबल होगा वो एक ही होना चाहिए, तो वेरिएबल चेक करो, वेरिएबल चेक करो कितना है, तो वेरिएबल सिर्फ और सिर्फ इसमें m है, m है, m है, तो m ही है मतलब एक ही है, तो ये भी कंडीशन सेटिस्फाई होता है। इसका मतलब सीधा सीधा बोल सकते हैं कि m plus two m minus five जो है is equal to zero is a quadratic equation. ये एक Quadratic इक्वेशन है, ये क्या है, एक Quadratic इक्वेशन है। क्लियरली सेटिस्फाई हो गया हमारा कंडीशन। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों? तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे हमारा एक आखिरी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर, ठीक है। देखो एम क्यूब दिख गया भाई, पहले ही क्यूब दिख गया, पहले ही क्यूब दिख गया, इधर ही खेल खत्म कर दो। क्यूब दिख गया तो कुछ टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं, सीधा सीधा बोल दो यहाँ पे कि यहाँ पे जो मैक्सिमम जो डिग्री है या फिर जो मैक्सिमम लिमिट है ना वो भैया थ्री आ रहा है, तो जब भी ये थ्री आ गया तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो जब एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा तो सीधा सीधा लिख लो, इसको कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं। तो m cube plus three m square minus two is equal to three m square लिख दो, is not a quadratic equation. ये Quadratic इक्वेशन नहीं है, सीधा सीधा लिख दिया क्योंकि पावर थ्री आ रहा है, मैक्सिमम पावर मैक्सिमम डिग्री थ्री आ रहा है, नहीं चलेगा, ये हो गया नॉट ए Quadratic इक्वेशन। समझ में आ गया, क्लियर है दोस्तों? आगे बढ़ चले, चलो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर और देखते हैं इस प्रैक्टिस सेट में और भी क्या क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं।
अब देखो यहाँ पे आ गया write in write in a x square plus b x plus c. यार अभी तो ये लिख लिख के एक्सपर्ट हो गए हम लोग। हमारा क्या करना है, हमको ये जो Quadratic इक्वेशन दिए हुए हैं इसको सॉल्व करके जनरल इक्वेशन के फॉर्म में a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म में लिखना है और उसके बाद ए बी सी का वैल्यू निकालना है। बहुत सिंपल है। अभी जो हमने इसके पहले किया वो भी वही किया था हमने कि a x square plus b x plus c x c के फॉर्म में लिखा और उसके बाद हमने एबीसी का वैल्यू नहीं निकाला, बस चेक किया कि वो Quadratic इक्वेशन है कि नहीं। बट ये तो Quadratic इक्वेशन है, ऑलरेडी दिया हुआ है, तो एबीसी की वैल्यू निकल जाएंगे। कैसे निकलेंगे चेक करो। यहां पे देखो इसको सॉल्व कर लो पहले, ये टू वाई है, ये वाई स्क्वायर है, तो हमको एक्चुअल में क्या चाहिए था, a x square plus b x plus c y के फॉर्म में चाहिए ना, तो ये स्क्वायर वाला पहले आएगा। यानी कि अगर आप इसको यहां पे अगर नोटिस करोगे तो यहां ये मैं क्या करता हूं ना, ये माइनस वाई स्क्वायर को मैं पहले लिखता हूं, यहां पे माइनस वाई स्क्वायर को पहले लिखा, ठीक है। अब टू वाई को मैंने वाई स्क्वायर के पास लाया तो ये क्या बन जाएगा, माइनस टू वाई बन जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं मैं क्या कर रहा हूं, ये माइनस वाई स्क्वायर इधर का इधर ही है, ठीक है। ये टू वाई को मैंने इसके पास लाया तो प्लस का माइनस हो गया और ये टेन उसके पास ही है पहले से, यानी कि plus ten is equal to zero. बस मैंने क्या कर दिया, टू वाई को वाई स्क्वायर के पास ला दिया। समझ में आ गया। बस अब नेक्स्ट चीज क्या करना है मेरे को, यहाँ पे ये जो साइन है ना मुझे मजा नहीं आ रहा तो मैं साइन हटा दूंगा, तो ये y माइनस वाई स्क्वायर क्या बन जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर बन जाएगा, तो ये भी क्या बन जाएगा, प्लस टू वाई बन जाएगा और ये टेन बन जाएगा minus ten equal to zero. अब इसको कंपेयर करो, किससे कंपेयर करोगे, कंपेयर करो a x square plus b x plus c is equal to zero से कंपेयर करो, तो हमें क्या मिलेगा, ए का वैल्यू, ए के जगह पे क्या है, कुछ नहीं है, इसका मतलब वन। देखो ये एक्स स्क्वायर ये वाई स्क्वायर, तो ए के जगह पे क्या है, कुछ नहीं है, मतलब वन है ना, तो ए का वैल्यू कितना आ गया, ए का वैल्यू आ गया वन, ए का वैल्यू वन मिल गया। उसके बाद बी की जगह पे देखो ये बी एक्स है, ये टू वाई है, तो एक्स और वाई, और ये बी की जगह पे क्या लिखा है टू, यानी बी के जगह पे टू है, तो b is equal to two आ गया। सी की जगह पे सीधा सीधा लिख रहा है, क्या दिख रहा है, माइनस टेन, तो c will be equal to minus ten आ गया आंसर। तो ए बी सी का वैल्यू निकालने पूछा था ना, निकाल लिया कितना आसानी से। ए का आ रहा है, कितना आ रहा है दोस्तों, ए का वैल्यू, ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू टू और सी का माइनस टेन। कितना आसानी से बेहतरीन तरीके से हमारा आंसर निकल रहा है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्या है सेकंड क्वेश्चन। अब देखो इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम डायरेक्ट सॉल्व करें, लेकिन ऐसा नहीं है, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। x minus one the whole square, ठीक है, ये a मान लो, इसको b मान लो, तो a minus b the whole square, a minus b का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या है, a square minus two a b plus b square. तो a square मतलब x square minus two a b, तो टू मल्टीप्लाई बाय ए कौन है x, b कौन है माइनस वन, b कौन है यहां पे वन ना, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्लियर है। तो यहां है कि यहां पे आ जाएगा वन। अब यहां पे आप देखो एक और चीज, ये आ गया b का वैल्यू वन, उसके बाद a square minus two a b plus b square, b कौन है वन, तो वन का स्क्वायर। समझ में आ रहा है, अब सॉल्व कर लो इसको, तो एक्स स्क्वायर, हाँ आगे भी तो है, आगे भी तो है, ये हो गया सिर्फ इसका वैल्यू is equal to, ये टू एक्स प्लस थ्री तो लिखना पड़ेगा ना आगे, ये हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये minus two x multiply by one is minus two x, और ये प्लस वन का स्क्वायर वन रहेगा is equal to two x plus three. और यहाँ पे, यहाँ पे इसको लेके आओ, तो ये एक्स स्क्वायर, ये माइनस टू एक्स पहले से इधर ही है, ये माइनस टू एक्स को इधर लाओ, ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, ये टू एक्स को इधर लाए तो माइनस टू एक्स हो गया ना, वन को उधर भेजोगे तो माइनस हो जाएगा, तो that is, that will be equal to दैट, हाँ इसको भी इधर करो, हम लोग को एक्चुअल में इज इक्वल टू जीरो के फॉर्म में बनाना है ना, तो ये वन इधर ही है ना, प्लस वन इधर ही है, प्लस वन जो है प्लस वन इधर ही है ना, थ्री को इधर लाओ तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, that will be equal to zero. इसको सॉल्व कर लो, एक्स स्क्वायर वैसे का वैसे ही, minus two x minus two x minus four x, ठीक है, ये हो गया one minus three is minus two, that will be equal to zero. अब इसको कंपेयर करो हमारे किससे कंपेयर करोगे, compare with a x square plus b x plus c is equal to zero, ये हमारा जनरल इक्वेशन है, कंपेयर करो। ए एक्स स्क्वायर कौन है, एक्स स्क्वायर है, तो ए की जगह पे कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या है, वन है, करेक्ट है, तो ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन, ठीक है, ए का वैल्यू वन आ गया। नेक्स्ट चेक करो, बी एक्स है मतलब ये फोर एक्स है, लेकिन ये माइनस है, तो b is equal to minus four आ गया, ठीक है। और सी की जगह पे क्या है, देखो सी की जगह पे लिखा है माइनस टू, तो c is equal to minus two. बहुत आसान है एबीसी का वैल्यू निकालना, और ये इतना ही नहीं है, आगे जाके जब आप फॉर्मूला मेथड सॉल्व करोगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टराइजेशन सॉल्व करोगे तो और मजेदार लगेगा। ये चैप्टर बहुत ही मजेदार है, आप आगे आगे बढ़ो, बहुत सारी चीजें आपको पता चलेगी अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो, ठीक है। टेंशन मत लेना, आपके राहुल सर है, आपको हर एक चीज बता देंगे, बिल्कुल चिंता और घबराने की जरूरत नहीं है। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। हाँ उसी का एग्जाम्पल है, यानी कि एबीसी का वैल्यू निकालने वाला एग्जाम्पल है। तीसरा क्वेश्चन, यहाँ पे देखो क्या दिया है, एक्स स्क्वायर दिया हुआ है प्लस फाइव एक्स दिया हुआ है, ठीक है। ये माइनस थ्री माइनस एक्स जो है इसको इधर लाऊँगा तो ये पूरा ब्रैकेट इधर आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा, जो कि है फाइव एक्स था, ये माइनस ब्रैकेट में थ्री माइनस एक्स है तो ये हो जाएगा plus three minus x, that will be equal to zero. अब यहाँ पे फाइव एक्स है और यहाँ पे एक्स है तो माइनस हो जाएगा, तो x square five x minus x is four x, तो five x square plus four x plus three is equal to zero. अब इसको कंपेयर करो आप, कंपेयर किससे करोगे, हमारे जनरल इक्वेशन से। क्या है general equation, a x square plus b x plus c is equal to zero, ये हमारा क्या है, जनरल इक्वेशन है। इसे कंपेयर कर लेते, ए के जगह पे कुछ नहीं दिख रहा है मतलब वन है, तो ए का वैल्यू आ गया वन। ज्यादातर ए का वैल्यू आप देखोगे तो वन ही आता है वैसे, पर इसका मतलब ये नहीं है ना फिर हमेशा ए के जगह पे वन लिखते जाओ, चेक करना है। बी एक्स है, यहाँ पे फोर एक्स है, तो बी का वैल्यू कितना है, फोर है, तो बी का वैल्यू कितना आ गया, फोर आ गया, ठीक है। सी की जगह पे आप देखोगे तो यहाँ पे दिख रहा है थ्री, तो c is equal to three आ गया, तो ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू फोर, सी का वैल्यू थ्री, ठीक है। अब चौथा क्वेश्चन इसको भी देख लेते हैं, ये क्या है, थ्री एम स्क्वायर, ये टू एम स्क्वायर इधर आएगा तो माइनस टू एम स्क्वायर हो जाएगा, ये माइनस नाइन इधर आएगा तो प्लस नाइन हो जाएगा, that will be equal to zero. इसको सॉल्व कर लो तो three m square minus two m square कितना हो जाएगा, एम स्क्वायर बचेगा। तीन में से दो एम स्क्वायर गया तो एक ही एम स्क्वायर बचेगा ना, तो वन एम स्क्वायर बचा plus nine is equal to zero. लेकिन आप अगर इसको जनरल इक्वेशन से कंपेयर करोगे तो आपको एक चीज पता चलेगा, हमारा जो जनरल इक्वेशन होता है, कंपेयर करो इससे, कंपेयर विद जनरल इक्वेशन क्या है, a x square plus b x plus c is equal to zero. तो आपको याद आ रहा होगा या फिर देख के भी पता चल रहा होगा कि ये ए एक्स स्क्वायर तो है लेकिन ये बी एक्स वाला जो टर्म है ना ये पूरा गायब है, ठीक है। तो पूरा गायब है तो हम लोग को जीरो डाल के लिखना पड़ेगा, जैसा हमने फर्स्ट लेक्चर में आपको बताया था, हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐसा लिख सकता हूं ना, देयरफॉर मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं m square plus zero m plus nine is equal to zero, बिल्कुल लिख सकता हूं। और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ऐसा मत समझना कि इसमें एम स्क्वायर और ये एम का वैल्यू नहीं था तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं हुआ, जीरो एम तो हो सकता है ना, तो m square plus zero m plus nine is equal to zero, this is a quadratic equation. And if we are going to compare this with this, तो यहाँ पे आप देखोगे एक्स स्क्वायर एम स्क्वायर, तो ए के जगह पे क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है, इसका मतलब वन है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। तो यानी कि मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे a is equal to one, ठीक है। फिर b की जगह पे आप देखो bx है, यहाँ पे जीरो एम है, तो x और m वेरिएबल हो गए, b की जगह पे क्या है जीरो, यानी b का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया जीरो, ठीक है। और c की जगह पे आप देखोगे तो यहाँ पे नाइन दिख रहा है, तो c is equal to nine. समझ में आ गया? तो ये हमारा answer a is equal to one, b is equal to zero and c is equal to nine. ये हमारे क्या हो गए, फाइनल आंसर आ गए। क्लियर है, समझ में आ गया? बहुत सिंपल, बहुत बेहतरीन एग्जांपल है। इसके आगे और दो एग्जांपल्स है, ये आप लोग के लिए मैं छोड़ रहा हूं होमवर्क के तौर पे, जरूर से इसको सॉल्व करना, ये वाले ए और बी और सी का वैल्यू निकालना और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करके बताना कि आप लोगों के आंसर्स करेक्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम जाते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फोर बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, क्या दिया है देखो ध्यान से। ये एक क्वेश्चन ऐसा ही हमने सॉल्व करवाया था जब हम लेक्चर्स पढ़ा रहे थे, लेक्चर नंबर इसके पहले का टू रहेगा या फिर लेक्चर नंबर वन रहा होगा, उसमें हमने आपको रूट्स निकालना सिखाया था। लेकिन रूट निकालने में हमें चेक करना होता है कि वेदर, क्वेश्चन भी यही पूछा है, क्या पूछा है, determine whether the root of the equations are not, ठीक है, यानी कि जो इक्वेशंस, जो वैल्यू हमें दिए हुए हैं, क्या वो इक्वेशन के रियल में वैल्यू है, रूट है, सॉल्यूशन है या नहीं है। वो कैसे पता चलता है कि हमें जो इक्वेशन दिया होगा Quadratic इक्वेशन, उसमें x का वैल्यू जो भी दिया है वो डाल के देखो, अगर zero is equal to zero आ गया मतलब वो कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब वो रूट ऑफ द इक्वेशन है। लेकिन zero is equal to zero नहीं आएगा तो वो रूट ऑफ द इक्वेशन नहीं है। यही करना होता है, हमने सीखा हुआ है। तो चलो इसको फटाफट से सॉल्व करेंगे। तो पहले तो कंडीशन लिख दो, क्या दिया है, Quadratic इक्वेशन दिया हुआ है x square plus four x minus five is equal to zero. इसमें हम लोग सबसे पहले डालेंगे put x is equal to कितना दिया है, वन दिया है, तो इसमें हम लोग x is equal to one डालेंगे। तो x जहां पे दिख रहा है उसके जगह पे वन डालो, तो one square plus four, x के जगह पे one minus five is equal to zero. Solve कर लो, वन स्क्वायर मतलब वन स्क्वायर मतलब वन ही होता है ना, लिखने की जरूरत नहीं है। तो वन स्क्वायर मतलब वन हो गया, four multiply by one is four minus five is equal to zero, तो वन प्लस फोर इज फाइव, तो यानी five minus five is equal to zero, that will be equal to zero is equal to zero. तो zero is equal to zero आ गया, इसका मतलब सीधा सीधा मैं बोल सकता हूं यानी कि x is equal to one is a root of equation. कौन सा इक्वेशन है हमारे पास, हमारे पास इक्वेशन क्या है, तो x square plus four x minus five is equal to zero. ये हमारा कंडीशन नंबर वन सेटिस्फाई हो गया, मतलब जो x is equal to one दिया था वो इस चीज का रूट निकल रहा है, वो इस चीज का सॉल्यूशन निकल रहा है। लेकिन दूसरा चीज है, इसको हम लोग लेके देखते हैं, समझ लो हमारे पास वही इक्वेशन है, वही है ना, उसी को करना है, x square plus four x plus four x minus five is equal to zero, यही हमारा इक्वेशन है। अब इसमें हम क्या डालेंगे, x की जगह पे एक बार वन डाला, अब x की जगह पे एक बार माइनस वन डालूंगा, यानी कि put x is equal to minus one, यानी कि x के जगह पे इस बार माइनस वन डाला, तो x के जगह पे माइनस वन डाला तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस फोर, x के जगह पे minus one minus five is equal to zero. ये माइनस वन का स्क्वायर वन रहने वाला है, four multiply by minus one is minus four minus five is equal to zero, correct है, समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, माइनस फोर माइनस फाइव होता है नाइन, तो ये हो जाएगा वन और ये minus nine is equal to zero. One minus nine कितना होता है, माइनस एट होता है, minus eight is equal to zero आ रहा है, जो कि होता है क्या, minus eight is equal to zero कभी हो नहीं सकता, तो नॉट इक्वल टू जीरो आ गया, मतलब जीरो इक्वल टू जीरो नहीं आया, तो मैं सीधा सीधा बोल सकता हूं यानी कि जो मेरा यहाँ पे जो मैंने लिया हुआ है, कितना लिया है, एक्स का वैल्यू माइनस वन लिया है, इज नॉट अ रूट, ये रूट नहीं है, is not a root of equation Is not a root of equation जो कि हमने माना है, इक्वेशन जो हमें दिया हुआ है x square plus four x minus five is equal to zero का। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है? तो बहुत सिंपल होता है, तो जो भी Quadratic इक्वेशन दिया रहेगा उसमें x का वैल्यू डाल के देखो, जीरो इज इक्वल टू जीरो आया तो Quadratic इक्वेशन का वो रूट है। अगर x इज इक्वल टू यानी जीरो इज इक्वल टू जीरो नहीं आया तो जो भी x का वैल्यू दिया रहेगा वो Quadratic इक्वेशन का रूट नहीं है। क्लियर है? अब इसी के जैसा एक और क्वेश्चन दिया हुआ, एक और एग्जांपल है, तो वो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं ताकि आप लोग भी थोड़ा सा प्रैक्टिस कर पाओ, ठीक है। अब सीधा मैं जंप करूंगा किसके ऊपर, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फोर में दो एग्जाम्पल थे, मैंने करा दिया, एक आपको करना है। सीधा जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के ऊपर। ये हो गया हमारा चौथा क्वेश्चन और question number fifth is the last question for today lecture. वैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स भी है लेकिन वो फिल इन द ब्लैंक्स है, सेम इसके जैसा, तो आप लोग सॉल्व कर सकते हो, लेकिन इसको पहले समझ लो। के वाला एग्जांपल है, याद है मैंने कराया था एग्जांपल लेक्चर नंबर टू में। क्या करना है, find the value of k if x is equal to three is the root of equation. हमें इक्वेशन दिया हुआ है, क्या दिया equation, k x square minus ten x plus three is equal to zero, ये हमें इक्वेशन दिया हुआ है, करेक्ट है। अब यहां पे क्लियरली हमको बोला है कि यहां पे x is equal to three जो है वो रूट ऑफ इक्वेशन है, यानी कि इसमें हम लोग क्या डाल सकते हैं, x का वैल्यू जो है थ्री डाल सकते हैं। तो हमें क्या करना होता है, जो भी k वाला क्वेश्चन होता है वो Quadratic इक्वेशन में x का जो भी वैल्यू दिया है वो डाल दो, और डालने के बाद हमें k का वैल्यू वहां से ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। चलो चेक करते हैं कैसे। Put x is equal to three in this equation, तो यहाँ पे k है, ठीक है, k x के जगह पे क्या डालना है, थ्री डालना है, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर माइनस टेन, x के जगह पे क्या डालना है, थ्री डालना है, plus three, that will be equal to zero. Solve कर लेते हैं, थ्री स्क्वायर नाइन होता है, यानी k multiply by nine minus ten multiply by three is thirty plus three is equal to zero. K multiply by nine is nine k, nine k minus thirty plus three कितना होता है, minus twenty seven is equal to zero. Nine k minus twenty seven को उधर भेज दो इक्वल के, तो ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी सेवन, तो therefore k will be equal to कितना हो जाएगा, k will be equal to ये 27 वैसे का वैसे ही अपॉन आ जाएगा 9, तो k is equal to 27 upon nine, therefore आपका k का वैल्यू हो जाएगा 3, 9 3 27 होता है ना, तो आपका k का जो वैल्यू आ गया दोस्तों वो कितना आ गया 3। कितना आसानी से निकाल दिया, that is k is equal to three। और यही चीज हमें निकालने बोला था, find the value of k, correct है। कितना आसानी से निकाल दिया, मुश्किल से मुझे ऐसा लगता है अगर आपकी हैंडराइटिंग फास्ट है आपको 5 से 10 सेकंड लगेगा दोस्तों ये ऐसे आंसर निकालने में, जो कि 2 मार्क्स के लिए भी पूछा जा सकता है, करेक्ट है, क्लियर है। तो सेम इसके जैसे ही दिखने वाला के निकालने वाला एक एग्जांपल है जो कि फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में दिया हुआ है, तो जरूर से इसको सॉल्व कर लेना क्वेश्चन नंबर 6। तो इसी के साथ आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है, और इसी के साथ हमारा जो प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4 है, सॉरी 2 पॉइंट जो 1 है हमारा, जो पहला प्रैक्टिस सेट है 2.1, ये हमारा कंप्लीट होता है, ठीक है ना। तो ये हमारा पहला चैप्टर का, सॉरी सेकंड चैप्टर का पहला एक्सरसाइज प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हुआ। इसके आगे के लेक्चर्स में कंटिन्यूस हम आपको पढ़ाते रहेंगे और कंटिन्यूस आप वीडियोस देख के अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो और कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहो। तो चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। यार लोगों को बताओ हमारे चैनल के बारे में, यहाँ पे हर एक चीज छठवीं से लेकर बारहवीं तक प्रेजेंट है। जो सब्जेक्ट, जो चैप्टर, जो टॉपिक, जो भी चीज पढ़ना चाहते हो, हर एक का कंसेप्चुअल नॉलेज यहाँ पे मिलेगा, बेहतरीन तरीके से मिलेगा। तो आप जाओ अपने दोस्तों को बताओ और वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करके बताना, ठीक है। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम जब भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.